जिगर में वसा एकत्रित होने की स्थिति यानी FATTY LIVER, जिससे देश भर में लगभग 25 प्रतिशत जनसंख्या प्रभावित है, इससे क्या खतरे हो सकते हैं और कैसे इससे बचाव किया जा सकता है, जानते हैं डॉक्टर शिव कुमार सरीन से। डॉक्टर सरीन, FATTY LIVER क्या अवस्था है और कितनी बड़ी समस्या आप इसे मानते हैं?
लिवर में अगर पाँच परसेंट से ज़्यादा फैट है तो FATTY LIVER है। खाना दिन में छः छः बार आठ आठ बार खाया जाता है, लिवर में इकट्ठा हो जाता है। लिवर में फैट होगी तो बीपी, डायबिटीज़, गॉल स्टोन्स, पीसीओडी, ये सारी बीमारियाँ हो जाती हैं। तो हमें बहुत ज़रूरी है कि हम ध्यान रखें, अपना एक बार चेक कराएँ कि लिवर में फ़ैट है कि नहीं, ब्लड टेस्ट कराएँ कि लिवर के एंजाइम्स ठीक हैं कि नहीं। अगर फ़ैट होती है तो लिवर में इंजरी होने लगती है, धीरे धीरे लिवर के सेल्स मरने लगते हैं, लिवर सूखने लगता है। और हाँ, उसके बाद में अगर आप एक्सरसाइज नहीं कर रहे हो तो मसल्स ख़त्म होने लग जाती हैं और FATTY LIVER फिर एक डिजीज़, सिरोसिस, कैंसर के फॉर्म में आ सकता है।
कौन से ऐसे लोग हैं जिन्हें FATTY LIVER होने का खतरा अधिक है?
अगर आपके माता-पिता को diabetes, blood pressure, hypertension, cancer, liver की कोई बीमारी, किडनी की या स्ट्रोक की बीमारी हुई है, जो कि सब FATTY LIVER से रिश्ते में है, तो आपके लिवर में फ़ैट हो सकती है। दूसरा मालूम है फैट इज़ ओवरवेट, ये तो पता ही है। अगर आपका वज़न ज़्यादा है तो आपको पता होना चाहिए कि लिवर में फ़ैट हो सकती है। उसका सिंपल फॉर्मूला है, हाइट अगर आपकी 170 है, उसमें से 100 घटा लें तो आपका वेट 70 किलो से ज़्यादा नहीं। अगर माता-पिता या घर में किसी और को प्रॉब्लम है तो 10% घटा लें, लेडीज़ भी 10% घटा लें, मतलब 70 अगर होना चाहिए तो 10% और घटा के वही आइडियल वेट होना चाहिए। अगर इसके बावजूद भी लिवर में फ़ैट बनी रहे तो ज़रूर स्पेशलिस्ट को मिलें। पर हाँ, जो आप कर सकते हैं वो आप ही को करना है, कोई आपका काम नहीं कर सकता। आपका वेट जैसे बैंक में है, पैसा नहीं डालेंगे तो बैंक में से पैसा निकलते निकलते धीरे धीरे बैलेंस ठीक हो जाए।
कौन सी सावधानियाँ रखें जिससे FATTY LIVER की समस्या से बचाव किया जा सके?
दिन में कम से कम आप अपने लिए आधा घंटा निकालें, एक्सरसाइज करें, मसल्स को बनाने की कोशिश करें और हाँ, भोजन में ऐसी चीज़ें ना लें कि जिससे आपका वेट बढ़े, बल्कि स्प्राउट्स हैं या जो लो फैट की चीज़ें हैं वो ज़्यादा लें, प्रोटीन्स ज़्यादा लें खाने के अंदर। और ध्यान रखें कि किसी भी पार्टी या अगर आप हैवी फूड को इंटेक करें तो उसके 2-3 दिन बाद तक कम खाना खाएं।
धन्यवाद डॉक्टर सरीन इस जानकारी के लिए। आप भी अपनी सेहत को लेकर सतर्क हो जाएँ, जिससे आप FATTY LIVER की समस्या से बच सकते हैं। आपको ध्यान देना है अपनी जीवन शैली पर, सक्रिय जीवन शैली बनाए रखनी है और ख़ास तौर पर खान पान कैसा हो इस बात की सतर्कता बरतनी बेहद ज़रूरी है, जिससे आपका स्वास्थ्य बेहतर रहे। किरण भारद्वाज।